हेलो दोस्तों, कैसे हो? आपका स्वागत है Tripan study centre में। आज जो हम करने जा रहे हैं क्लास ट्वेल्थ एनआईओएस बोर्ड का जो है चैप्टर नंबर 16, जिसमें हम आज करेंगे LOCAL GOVERNMENT और URBAN AND RURAL SOCIETY के विषय में हम विस्तारपूर्वक जानेंगे। ये जो होगा हमारा स्थानीय सर जो है प्रशासन और उसके जो है अर्बन और जो है रूरल यानी ग्रामीण और शहरी समाज के विषय में जो है विस्तार पूर्वक जानेंगे। वहाँ देखेंगे कि किस प्रकार के गवर्नमेंट है और कैसे वहाँ पर गवर्नमेंट चलाती है। पॉलिटिकल साइंस का ये चैप्टर अत्यंत महत्वपूर्ण रहेगा क्योंकि इसमें ये जो है सभी क्लास के बच्चों के लिए इंपॉर्टेंट है, चाहे वो बीए हो, चाहे वो प्लस वन हो, प्लस टू हो, सीबीएसई से पढ़ते हो, एनआईओएस बोर्ड से पढ़ते हो, यूपी बिहार बोर्ड के बच्चे हो, सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। और इंपॉर्टेंट इसलिए भी है क्योंकि यह आपको हिंदी इंग्लिश दोनों ही माध्यम में आपके समक्ष समक्ष प्रस्तुत होगा। साथ में ये हिंदी इंग्लिश में भी डिस्प्ले भी होगा। तो कहते हैं ये बहुत काफ़ी आपके लिए इंपॉर्टेंट रह जाता है। लेकिन आपको पता है कि चैप्टर स्टार्ट करने से पहले एक बात जो मैं हमेशा कहता हूँ, जिसको आपको सोचना भी चाहिए, विचार भी करना चाहिए और अमल भी करना चाहिए, वो ये है कि जब भी वीडियो देखिए पूरा देखिए, क्योंकि अधूरा जानकारी सदैव खतरनाक होता है। साथ में एक इंपॉर्टेंट बात ये भी रहता है, अगर आप पहली बार वीडियो देख रहे हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलना, क्योंकि दोस्तों लाइक कीजिएगा तो बनाने वाले का मनोबल बढ़ता है, सब्सक्राइब कीजिएगा तो इससे ये होता है कि जब भी मैं कोई वीडियो डालूँगा उसका नोटिफिकेशन आपको समय रहते मिल जाएगा। और देखिए शेयर का मतलब ये होता है कि आपके थ्रू ना जाने किन बच्चों को हेल्प मिल जाए, ये आप भी नहीं जानोगे, इसलिए जो है आप शेयर जरूर करो, ठीक है। व्हाट्सएप स्टेटस पे भी लगाओ। दोस्तों Tripan study centre जो कई मानने में बहुत से बच्चों के लिए हेल्पफुल है, चाहे वो एट्थ क्लास हो, नाइन्थ टेंथ इलेवन ट्वेल्थ हो, चाहे वो एनआईओएस बोर्ड के बच्चे हों, ठीक है, चाहे बीए एमए के बच्चे हो, सभी क्लासों के लिए कुछ ना कुछ जो है Tripan study centre में उपलब्ध है। तो इसलिए आपके लिए ज़रूरी है कि आप सब्सक्राइब करके इसको चैनल को जो है सेव कर लो, नहीं तो बाद में अगर रिसर्च करोगे तो शायद आपको ये चैनल प्राप्त ना हो। तो इसलिए सोचना नहीं, विचार नहीं करना है, सब्सक्राइब करके जो है अपने पास सेव करना है। दोस्तों ये तो बात था आपके लिए, लेकिन आप देखते हैं हमारा आज टॉपिक क्या है। Today I am doing a most important chapter on LOCAL GOVERNMENT. There is two part, urban and rural area local bodies. There is a first important point here, urban local body. The urban local body is a government here. In our town and cities, we have a local government institution that are called the municipalities and the municipal corporations. And the urban area usually a compact or a dense populated area. Municipal administration is a necessity to provide basic civil facility like a water supply, drainage, garbage disposal, public health, primary education, construction, maintenance and Of the road and sanitation. As a local level democratic government, the municipal institutions that are elected by the local people raise the taxes and collected the fees and fine from the publics. They regulate a city life by the lining up down the regulation regarding to the building, road ne- network and the garbage disposal. There are many developmental is activity undertaken by them like a human and child development and self improvement etc. The municipal government has made up possible is a participating urban development and local management of the civil facilities. स्थानीय शासन के रिगार्डिंग जो हमारा चैप्टर स्थानीय शासन में जो है शहरी और ग्रामीण क्षेत्र के विषय में जो हम चर्चा करने जा रहे हैं, जो कि बहुत काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा, क्योंकि इसमें जो है हम इसके सरकार के बारे में विस्तार पूर्वक चर्चा करेंगे, जिसका हमारा पहला पॉइंट यही दर्शाता है कि शहरी स्थानीय निकास किस प्रकार होती है। देखिए, शहर में अगर आप देखोगे तो अपना एक रूल रेगुलेशन होता है हर एक चीज़ व्यवस्था करने के लिए, और इसके लिए नगर निगम जो होती है बहुत काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, जो कि सारे मेंटेनेंस करने के लिए अग्रसर होता है। हमारे कस्बे और शहरों में स्थानीय शासन की संस्थाएँ होती है जिनके नगर पालिका और नगर निगम कहते हैं। यह एक क्षेत्र प्रायः सघन और अधिक आबादी वाले क्षेत्र भी हो सकते हैं। देखिए, एक सघन क्षेत्र भी हो सकता है, सघन का मतलब होता है छोटी, ठीक है, और एक आबादी वाला क्षेत्र भी हो सकता है। आबादी का मतलब जहाँ पर जनसंख्या अधिक से अधिक हो। नगर पालिका शासन आधारभूत नागरिक सुविधाएँ जैसे जल आपूर्ति, पानी की निकासी, कूड़े का निपटारन, जन स्वास्थ्य, प्राथमिक शिक्षा, सड़कें का निर्माण और रख रखाव तथा सफाई आदि का प्रबंधन करने के लिए आवश्यक होती है। कहते हैं लोकतांत्रिक सरकार जो है नगर पालिकाएँ जिनकी चुनाव स्थानीय लोग करते हैं कि कर लगा लगाने, जनता से कर और जुर्माना वसूलने का अधिकार भी देती है। यानी नगर पालिका की जो इलेक्शन होती है आम जनता में ही होती है और जनता से ही जो व्यक्ति चुने जाते हैं वही सारे मेंटेनेंस भी करते हैं। जिन पार्टी की मेजोरिटी अधिक होती है उसी में से जो है मेयर भी चुना जाता है। कहते हैं भवन निर्माण, सड़क निर्माण तथा कूड़े का निपटारन के निमित्त कर से नगर निगम की सुविधाएँ सुव्यवस्थित करते हैं। नारी एवं बाल विकास, झुग्गी वस्तु का विकास कार्य भी इनके माध्यम से ही होती है। नगर पालिकाओं में शहरी विकास एवं जन सुविधाओं के स्थानीय प्रबंधन में लोगों की भागीदारी का संभव बनाया भी जाता है। तो इस प्रकार जो है नगर निगम का अपना एक महत्वपूर्ण योगदान है। अब उससे अधिक इंपॉर्टेंट जो हमारा आगे का टॉपिक जो है सेवेंटी फोरवें संविधान संशोधन द्वारा किए गए सुधार, जो कि बहुत काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये कहते हैं बीए वाले बच्चों के लिए भी इंपॉर्टेंट है कि 74 आर्टिकल्स में क्या-क्या बातें को दर्शाया गया है, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है। The next topic is the most important here, reform of introduced by the 74 constitutional amendment. There is the most important the BA class and plus 1 and plus 2 and NIS board also. There is a recommendation of observation of the server is a Commissions of communities and appointment by the central government from time to time to prove, improve their urban bodies resulting in their instrument of the constitution. As 74th Amendment Act of 1992, the earlier state government were free to the manage their local bodies as they wished. The amendment made a statutory provision for the establishment and empowerment of functioning of the urban local self-governing institution. The main provision of the act can be grouped under two categories. It is a compulsory and voluntary. There is some of the com- compulsory provision which are the binding on all the state are. There is a first point here. Constitution of the Nagar is a panchayat, a municipal commissioner and municipal is a corporations and small, big and very big urban area respectively. There is a most important here, the constitution of the Nagar Panchayat, municipal councils and the municipal <laughs> corporation and the small, big and very big urban area respectively. There is a reservation of the seat in urban local bodies, scheduled caste and scheduled tribes. Roughly is the proportion of their population. And third is the reservation of the seat for the women up to one third of the seat. And the seat election commissions and constituted to order to conduct of election in their Panchayati Raj body, see the 73 amendment. Will be also conduct election to be urban local self-governing of bodies. And the state is a finance commissions constituted as a deal with the financial affair of the Panchayati Raj bodies and also look into the financial affair of the local, urban and self-government bodies. The tenure of the urban local self-governing the body is fixed at the 5 years and in case of earlier dissolutions and fresh election are the held without 6 months. There is the most important here. And some of the voluntary provision which are not be binding but are expected to be absorbed by the state are. There is a first here, give a voting a right to be member of the union and state legislatures is this is body. And secondly, are providing to reservation for the backward classes. And third is a giving to financial power in the relation to a tax duty, tolls and free, etc. The making of the municipal bodies autonomous on the devolution of the power to this body to perform for some of all their function immigrated in their 12th schedule added to be a constitution through this act and their prepared plan for economics development. In accordance with the 74 Amendment, a municipal corporation and the municipalities is a municipal body or municipal communities are now regulated in the fairly uniform manner in all the state. However, you must be rem- remembered that a local self-government continue to be a subject in the state list. Thus, the 73 and 74 Amendment is a provide to the framework for the state in Respect of the local government. Thus, the each state has its own election commission which conduct election to all the local bodies after regular interval of 5 years. Each state has a finance commission to the regulate finance of the local bodies, and the cities are reserved in their corporation and municipalities for a scheduled caste and tribes, and other third seats are reserved for the women in all local bodies, urban and rural. ये जो आर्टिकल आपके समक्ष आया है सेवेंटी फोरवें संविधान संशोधन द्वारा किए गए सुधार। देखिए चौहत्तरवें जो दिया गया है सेवेंटी फोर संविधान संशोधन, ये कई मानने में कई क्लास के बच्चे के लिए इंपॉर्टेंट है, चाहे वो बीए के जो है फिफ्थ सेमेस्टर में है उन बच्चों के लिए भी जरूरी है ये, ठीक है। और ग्यारहवीं और बारहवीं के लिए तो है ही जरूरी है, तो आपके समक्ष ही है, ठीक है। तो ये बहुत ज़रूरी है जो आपको करना है, ठीक है। सीबीएसई में जो बच्चे पढ़ रहे हैं उनके लिए ग्यारहवीं क्लास में ये काफ़ी इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स रखता है और ये कई बार एग्जाम में भी आ चुका है, तो इसलिए आपको ये समझ लेना अत्यंत महत्वपूर्ण रहेगा कि सेवेंटी फोर संशोधन में क्या-क्या सुधार किए गए थे। कहते हैं समय समय पर केंद्रीय सरकार द्वारा शहरी निकाय में सुधार लाने हेतु नियुक्तियां आयोग एवं कमेटियों की सिफारिश और सुझावों की जो है परिणाम स्वरूप संविधान के चौहत्तरवें संशोधन एक्ट उन्नीस सौ बिरानवे लागू किया गया था। और पहले राज्य सरकार ने अपने स्थानीय निकाय को अपनी इच्छानुसार प्रबंधन करने की स्वतंत्रता भी दी गई थी, यानी कोई भी व्यक्ति अपने रूल रेगुलेशन के रिगार्डिंग जो है इसको चला सकता है स्वतंत्रतापूर्वक। इस संशोधन ने शहरी स्वशासी संस्थाओं की स्थापना जो है उनके शक्ति सशक्तिकरण और उनके कार्यप्रणाली के वैधानिक रूप से दिया। और इस एक्ट के मुख्य जो अब प्रावधानों को दो वर्गों में अनिवार्य और ऐच्छिक में वर्गीकृत किया जा सकता है। अनिवार्य प्रावधान में से कुछ जो सभी राज्यों के लिए आवश्यक होते हैं, कुछ इस प्रकार। देखिए ये पॉइंट आपके लिए अत्यंत महत्वपूर्ण रहेगा कि सेवेंटी में जो संविधान संशोधन हुआ उसमें कौन-कौन से जो है विशेष बातों को ध्यान रखा गया। और ये संविधान जो एक्ट पास हुआ था उन्नीस सौ बिरानवे में पास हुआ था, तो ये सभी बातें आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रखता है और इससे एग्जामिनर भी काफ़ी आपका जो है प्रोत्साहित करेगा, क्योंकि ये क्वेश्चन बहुत ज़रूरी भी है। और इसमें आपको ये भी बात ध्यान रखना होगा कि इस एक्ट के जो है प्रावधानों में दो वर्गों में विभक्त किया गया था, एक अनिवार्य और एक ऐच्छिक के रूप में। चलिए देखते हैं कि इसकी कौन-कौन सी आवश्यकताएँ जो थी अनिवार्य बनाया गया था 74 आर्टिकल के रिगार्डिंग। तो सबसे पहली बात तो यहाँ पर यही आया था कि छोटे बड़े और बहुत बड़े शहर क्षेत्र में क्रमशः नगर पंचायत, नगर परिषद और नगर निकाय का गठन करना। देखिए 74 आर्टिकल्स का पहली बातें थी। शहरी स्थानीय निकाय में अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों के लिए उनकी संख्या के अनुपात पर सीटों की आरक्षण होगी। ये दूसरी बात थी 74 आर्टिकल्स की। महिलाओं के लिए एक तिहाई सीटें आरक्षित करना, ये भी 74 आर्टिकल्स में दी गई थी। कहते हैं अगर 73वें संशोधन के अनुसार पंचायती राज्य स्वशासी राज्य संस्थाओं के चुनाव करवाने हेतु गठित राज्य चुनाव आयोग शहरी स्थानीय स्वशासित संस्थाओं के भी चुनाव करवाएगा। देखिए ये भी बात इंपॉर्टेंट था, लेकिन ये सत्तर तिहत्तरवें संशोधन में था, यानी चौहत्तरवें संशोधन में नहीं है, ठीक है, सेवेंटी थ्री आर्टिकल्स में था। ये भी आर्टिकल बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन ये ग्यारहवीं क्लास के बच्चों के लिए इंपॉर्टेंट रहता है, ठीक है। पंचायती राज्य संस्थाओं के वित्तीय मामलों को देखने के लिए गठित राज्य वित्तीय आयोग स्थानीय शहरी स्वशासित निकायों के वित्तीय मामलों को भी देखेगा, ये भी ये प्रावधान किया गया था। उसके पश्चात शहरी स्थानीय स्वशासित निकाय का कार्यकाल पाँच वर्ष निश्चित किया गया था और जल्दी भंग हो जाने की स्थिति में नए चुनाव छः महीने के भीतर करवाने का भी प्रावधान किया गया था। ये 74 आर्टिकल में संशोधित किया गया था, जो कि काफ़ी जरूरी था। उसके पश्चात हमारे समक्ष आता है कुछ ऐच्छिक प्रावधान जो राज्यों पर जो बाध्यकारी नहीं है, परंतु जिनको राज्य द्वारा लागू करने की अपेक्षा की जा सकती है। तो इसमें पहली बात यही आता है कि इस निकायों में संघ अथवा राज्य विधायकों के सदस्यों को मत अधिकार प्रदान करना होता है। दूसरा यही होता है कि पिछड़ी जातियों के आरक्षण को प्रदान करना, ये भी सबसे इंपॉर्टेंट बात दी गई थी। करों और शुल्क और सीमा शुल्क और फीस इत्यादि के संबंध में वित्तीय शक्ति प्रदान करना भी इसी के अंतर्गत था ऐच्छिक के। नगरीय स्वशासन संस्थाओं के स्वायत्त बनाना और इस एक्ट द्वारा संविधान में जोड़ी गई बारहवीं अनुसूचित में दर्ज कुछ अथवा सभी कार्यों को करने और आर्थिक विकास हेतु योजनाएँ बनाने के लिए शक्तियों का हस्ताक्षरण भी इसी अंतर इसी के अंतर्गत किया गया, जो कि काफ़ी ऐच्छिक के अंतर्गत आता है। उसके पश्चात देखा जाए तो सेवेंटवें संशोधन के अनुसार अब सभी राज्यों में नगर निगम और नगर स्वशासन की संस्थाओं के सामान्य रूप से एक ही प्रकार में नियंत्रण किया जाता है। परंतु आपको याद रखना चाहिए कि स्थानीय स्वशासन अभी तक राज्य सूची का एक विषय है और इस प्रकार 73 और 74 संशोधन स्थानीय स्वशासन के संबंध में राज्यों को एक ढांचा प्रदान करता है। यानी जो ये संशोधन हुई 73 और 74 आर्टिकल्स, वो कई मायने में इंपॉर्टेंट था और राज्य को एक ढांचा, एक रूप देने के लिए अग्रसर हो गया। इस तरह पाँच साल के नियमित अंतराल के बाद स्थानीय निकाय का चुनाव कराने से के लिए हर राज्य में एक चुनाव आयोग गठित होती है। स्थानीय निकाय के वित्तीय और नियमित करने के लिए एक वित्तीय आयोग होता है और नगर निगम और नगर पालिका में अनुसूचित जाति एवं जनजाति के लिए सीटें आरक्षण होती है। शहरी और ग्रामीण सभी स्थानीय निकायों में स्त्रियों के लिए एक तिहाई सीट का जो है आरक्षण करने का ये 74 आर्टिकल में प्रावधान किया गया है, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। कहते हैं सेवेंटी फोर आर्टिकल जब लागू किया गया तो ये सभी राज्यों के लिए इंपॉर्टेंट था, सभी सिटी के लिए इंपॉर्टेंट था, जहाँ पर नगर निगम की व्यवस्था किया गया, म्यूनसिपालिटी कॉरपोरेशन की व्यवस्था करने का प्रावधान किया गया। आज देखो कि बड़े बड़े नगरों में जो है नगर पालिकाओं की जो है स्थापना किया गया और नगर पालिका और नगर निगम जो काफ़ी अच्छा कार्य कर रहा है। अब यह कंफ्यूज हो गए कि नगर निगम और नगर पालिका अलग है। नहीं दोस्तों, ये दोनों एक ही है, लेकिन कहीं नगर निगम के नाम से जाना जाता है और कहीं नगर पालिकाओं के नाम से जाना जाता है। तो इसमें आपको कन्फ्यूजन होने की आवश्यकता नहीं है, दोनों का मतलब एक ही होता है। सिर्फ आपको ये समझना है कि इसका कार्य जो होता है, आपके जितने भी स्ट्रीट लाइट की हो गई, आपका सीवेज की प्रॉब्लम हो गई, डिस्पेंसरी खोलना, ठीक है, रोडों को बनाना है, तो सारे के सारे जितने भी मेंटेनेंस के कार्य होते हैं सब जो है नगर निगम या नगर पालिका के अंतर्गत ही आते हैं। तो our next topic is the composition. Composition is the most important here. The municipal body are constituted of the person chosen by the direct election from the territorials or constituencies in the municipal area. However, the legislature of the state may be a law provide from the presentation in the municipal body of person having a special knowledge or ex- experience of municipal administration. The member of Rajya Sabha and Lok Sabha and their other member legislatives is a council and legislative assembly of the state representing a constitutionally which is a compressed voice as a party of the municipal area and the chairpersons of board or community. There is a most important board of committee. Empowerment of the weaker section of the society and the woman by the reserving the seat for the such a group is one of the important constitutionally provision of the constitutional amendment. The office of the chairperson are also be reserved for the SC, ST and women, thus at the least 1 year out of 5 year duration of the municipal corporation of Delhi. The office of the mayor is the reserved for the women and the 1 year reserved for the councillor of scheduled caste. It is a given a term of 5 years to be a municipalities, and if any of them to be a dissolved, it must be a given and the opportunity of being headed. And the next year, to be able to understand the composition of the urban local body, we give a below a very brief account of municipal corporation of Delhi. This corporation covers entire area of Delhi, except a small portion of the New Delhi where a seat of union government is situated. The corporation has the 136 elected as a member or councillor, and they are directly elected for to the single member ward on the basis of the universal adult franchise, and several seats are reserved for a woman and scheduled caste. It is elected for the 5 year. Inside there are 15 personnel nominated by the Delhi Legislative Assembly. The corporation function through their various committees. The standing committee began to the most important. The political head of the corporation is the mayor, elected by the councillor for 1 year. A civil servant called to municipal commissioner is it is an administrative head. Most other corporations are generally based on this pattern.
यहाँ पर दोस्तों हमारा जो आया है संगठन। देखिए संगठन का मतलब कॉम्पोजिशन होता है। अब इस संगठन का अर्थ क्या होता है, आपने देखा कि बहुत से ऑर्गेनाइजेशन होते हैं जिसको संगठन के नाम से भी जाना जाता है। नगर पालिका क्षेत्र में क्षेत्रीय जो है निवार निर्वाचन क्षेत्र के प्रत्यक्ष चुनाव द्वारा चुने लोगों से नगर स्वशासन की जो है संस्थाएँ गठित होती है। परंतु किसी राज्य के विधायकी कानून बनाकर किसी नगर निकाय में नगर प्रशासन में जो है विशेष ज्ञान अथवा अनुभव रखने वाले लोग राज्यसभा के सदस्य, लोकसभा तथा राज्य की की विधानसभाओं की विधान परिषद के सदस्यों को जो उस क्षेत्र की प्रतिनिधित्व करते हैं, जो कि पूरा या उस क्षेत्र का एक भाग हो सकता है, अथवा बोर्ड कमेटी की अध्यक्षता के प्रतिनिधित्व का प्रावधान भी कर सकता है। तो ये संगठन आता है कि इनका एक प्रावधान होती है, चाहे वो राज्य के सदस्य के रिगार्डिंग हो या लोकसभा या राज्य की विधानसभाओं या विधान परिषद के अंतर्गत हो। कहते हैं समाज के कमजोर वर्गों तथा महिलाओं को सशक्तिकरण के लिए ऐसे समूह हेतु सीटें आरक्षित करना इस संविधान संशोधन का एक महत्वपूर्ण प्रावधान है। अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति तथा महिलाओं के लिए अध्यक्ष के पद भी आरक्षित किए गए हैं, क्योंकि ये जरूरी भी है, क्योंकि इससे महिलाओं का जो है काफ़ी प्रोत्साहित भी किया जा सकता है। और इस प्रकार दिल्ली नगर निगम के पाँच वर्ष के कार्यकाल में कम से कम एक वर्ष के लिए जो है महापौर का पद किसी महिला और एक अन्य वर्ष के लिए किसी अनुसूचित जाति के पार्षद के लिए आरक्षित होती है। देखिए ये प्रावधान किया गया है, बहुत अच्छी बात है और होना भी चाहिए। लेकिन कहते हैं हम जिस समय अब जिस काल में आज आ चुके हैं वहाँ पर इन बातों का कोई प्रायोरिटी नहीं दी है। कहते हैं आज हर महिलाएँ अपने योग्यता के अनुसार वो ऊंचे से ऊंचे और इवन की भारत का प्रथम व्यक्ति भी बन चुके हैं, राष्ट्रपति के भी बन चुके हैं। तो यहाँ पर जनजातियों की इतनी आरक्षण भी सही नहीं है। कहते हैं जिसके योग्यता जितना होगा उसको उसी प्रकार से हमें जो है अध्यक्ष बनाना चाहिए या सीट देना चाहिए, बहुत ज़रूरी भी है। क्योंकि हम जानते हैं कि हम आधुनिक युग में आ चुके हैं और यहाँ पर कोई जाति जनजाति नहीं है, यहाँ पर सब एक समान है, सबको एक समान लेके जो है अपना जीवन यापन करना चाहिए और सबको जो है एक ही तरह से जो है वैल्यू देना चाहिए। कहते हैं जाति उति के जो नाम से जो प्रॉब्लम आती है वो हमारे देश के लिए सही नहीं है, क्योंकि कहते हैं कई जगहों पे आरक्षित की जो है मुद्दा उठ रही है, लेकिन कई जगह पर इसका विरोध भी हो रहा है। तो सरकार को एनालाइज करना चाहिए कि भाई क्या सही है और क्या गलत है, कुछ ऐसा रूल रेगुलेशन बनाए जो सभी के लिए जो है न्याय उचित हो। कहते हैं शहरी स्थानीय निकाय के संगठन को समझ समझ पाने के लिए हम नीचे दिल्ली नगर निगम का बहुत संक्षिप्त ब्यौरा देते हैं। यह निगम नई दिल्ली के थोड़े से भाग को छोड़कर जहां संघीय सरकार स्थित है, पूरी दिल्ली क्षेत्र को देखते हैं। निगम के कहते हैं एक सौ वन हंड्रेड थर्टी फोर निर्वाचित सदस्य, यानी कि चौंतीस जो है जो है निर्वाचित सदस्य हैं और उन्हें सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार के आधार पर एक सदस्य बोर्ड के सीधे प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित भी किया जाता है। यानी इसका अर्थ यही हुआ कि जिनको जो अठारह वर्ष के उम्र पास हो चुका हो वो वोट दे के जो है अपने प्रत्याशी को चुनते हैं वोट दे के और उसको निर्वाचित करते हैं। महिला और अनुसूचित जातियों के लिए कई सीटें आरक्षित भी की गई है। इन्हें पाँच वर्ष के लिए चुना जाता है और इसके अतिरिक्त इनमें दिल्ली जो है विधानसभा द्वारा मनोनीत पंद्रह सदस्य होते हैं।
निगम कई कमेटियों के माध्यम से काम करती है और स्थानीय समिति उन्हें सबसे महत्वपूर्ण है। निगम का राजनीतिक मुखिया महापौर होता है और जिसे परिषद का एक वर्ष के लिए चुनते हैं। एक प्रशासनिक अधिकारी जिसे नियमायुक्त कहा जाता है, इसका प्रशासनिक मुखिया होता है। अधिकांश नगर निगम इसी प्रतिमान पर आधारित भी होता है। The next our most important topic, function of the urban local body. There is a most important topic here. It is a common practice to be divided to organization of the a corporation and municipalities into the two part. The first is the deliberate and the second executive part. The corporation council or municipal board or councils consisting of the selected representative of the people constitute the deliberate of part. It acts like a legislature. It is a discuss and deliberate of the general municipal policy and the performance. Pass the budget of the urban local body, frame board and policy is related to the taxations, arisings of source and passing of the service and other aspect of the municipal administration. It is a keep on the eyes and municipal administration and the hold of executive accountable for what is done or not be done. For instance, if water supply is not began properly at the managed and there is an outbreak of the epidemic, the deliberate of wings criticized and their role of the administration of suggest measuring of improvement. The executive part of the municipal administration is looking after the municipal officer and other is a permanent employees. The all other departmental officer like an engineer, finance an officer, a health officer, etc. There is a part of municipal corporation here. A function under here is here control of supervisions, and in the large corporation such as Delhi or municipal is a Mumbai Municipal Corporation, the commissioner is usually a senior IAS officer. There is a most important here, the Delhi and Mumbai Municipal Corporation is a commissioner is usually as a senior IAS officer. In the municipalities that executive as an officer hold a similar position of the look after the overall administration of a municipality. There is a most important here. The municipal function as here generally classified into the obligatory and the discretionary types. The obligatory is compulsory, is a function are those that are a municipal bodies must be performed. In this category falls such a function as water supply and constructions and maintenance of the road, street, bridge, subway and the other public work, street lighting, drainage and sewage, garbage collection and the disposal here, and prevention and control of epidemic. Some of the obligators function and public Vaccination and the inclusions of maintenance of hospital and dispensaries, including mandatories and the child welfare center and checking food is the adulterations, removal of the slum, supply of electricity, maintenance of the cremations and burial ground. And the town planning in the some state, some of this function may be taken over by state government. The directionary is a functional function or this type that is a municipal body may be take up to found permit there are given less priorities. Some of the discretionary is a functioning and constitutional and there is a maintenance of the rescue home and the orphanage and the housing for the low income groups, organizing a public receptions and provision of the treatment of facility and etc. And their municipal corporation take up to the more function than the municipalities, and there is corporation like a Delhi, Mumbai, Vadodara, Pune, Hyderabad, which are known and there are various city development activity in such a area as a public transport, public park and open space, including municipal zoo and the even milk and electricity supply. The next here is a is the financial resource of the urban local body. There is the most important topic, financial resource of the urban local body here. The municipal corporation and municipalities arise their urban resource from a is a variety of the source as a provides for in the respective municipal law. There is a urban revenue source are the income for the taxes and fee and the fine and the area from to municipal enterprise like a land, tanks, market, shop, etc. Besides this is the bodies receive a grant from the state. Property tax on the land and buildings is the most important source of income of most urban local body. Other taxes is levied by them are the advertisement and tax, professional tax and etc. Outer the city still is remain an important source of income of municipalities in the western India. Now they are trend to about to the abolishing this tax as it is obstruct their free flow of the traffic and the highway. There is also charge fine to the breach, breach of the municipal rule and the regulation from municipal shop and the market and the rest houses. Is municipalities is often earn considerable sum of the revenue. It is a general practice for a state to give us grant to their municipal body to improve their revenue position. A state grant in the aid may be on ad hoc basis or it is a can be on the basis of content the municipal like size is a population, slum concentration, location of the town and etc.
The next year property tax, water tax for water supply, there is the most important. There are some taxes are rated collected by the urban body here. A property tax, water tax for water supply, and sewaging tax, fire tax, tax on the animal and the vehicles, rate of the tax, duty on transfer property, and excise duty on content items brought into the cities, and education cess tax and professional tax. Some other source of the income are a fine and the fee such as a fee on the, the Tehbal Jari and the Tehlakhat is a chapter and the license fees on the is a cycle, rickshaw and the bicycle etc. Rent for the municipal shop and the fine imposed by the violation of the municipal by the law. यहाँ पर दोस्तों आ गया हमारे शहरी स्थानीय निकाय के कार्य। देखिए इसका कार्य प्रणाली के विषय में जानना भी बहुत काफ़ी रोचक रहेगा और ये आपके लिए ज़रूरी भी है। किसी नगर और निगम निकाय के संगठन में दो भाग हो सकते हैं, एक विचारक और एक कार्यकारी भाग में विभाजित किया करने का सामान्य परंपरा रही है। निगम जो है परिषद अथवा नगर पालिका बोर्ड का परिषद जिसमें लोगों द्वारा निर्वाचित प्रतिनिधित्व होते हैं, यानी ये आपके द्वारा ही चुने गए व्यक्ति होते हैं। वो विचारक अथवा विचार विमर्श करने वाला भाग होता है। यह किसी विधायक की तरह काम भी करता है। यह सामान्य नगर निगम नीतियों और निष्पादन पर चर्चा और बहस भी करता है। शहरी स्थानीय निकाय का जो है बजट पारित करता है और टैक्स लगाने से संबंधित संसाधन उत्पन्न करने, सेवाओं की दरें निश्चित करने और नगर प्रशासन के अन्य पहलुओं पर व्यापक नीति भी बनाया जाता है। यह नगर पालिका के प्रशासन पर निगाह भी रखता है और कार्यपालिका को उसके द्वारा किए गए अथवा न किए गए कार्यों के लिए उत्तरदायी भी माना जाता है। उदाहरण के लिए यदि जल आपूर्ति ठीक ढंग से नहीं की जा रही है अथवा यदि कोई संक्रमण रोग फैलता है तो ये विचारक भाग अथवा इस क्षेत्र का निर्वाचित प्रतिनिधित्व शासन की जो है भूमिका की आलोचना भी करता है और सुधार के लिए उपाय भी बताता है और नगर पालिका के प्रशासन के कार्यकारी भाग की देखभाल अधिकार एवं अन्य स्थायी कर्मचारी भी करते हैं। निगमों में निगम युक्ति कार्यकारी अध्यक्ष होता है तथा अन्य सभी विभागीय अधिकारी जैसे अभियंता, वित्तीय अधिकारी, स्वास्थ्य अधिकारी इत्यादि इसके नियंत्रण और निरीक्षण में ही कार्य करते हैं। दिल्ली अथवा मुंबई जैसे बड़े नगर निगमों के आयुक्त प्रायः आई I S अधिकारी होते हैं। यानी अगर दिल्ली देखा जाए और मुंबई की बात करें तो यहाँ पर जो होता है, जो म्युनिसिपल कॉरपोरेशन को जो नियंत्रण करता है वो आई जो है वरिष्ठ I P S अफसर होता है, जो पूरे इसके कंट्रोल के अंतर्गत आता है। नगर पालिकाओं में कार्यकारी अधिकारी की स्थिति भी इसी प्रकार की होती है और वह नगर संस्था के पूरे प्रशासन को देख रेख करती है और इसी के जिम्मा सारे जो है प्रक्रियाएँ होती है।
नगर पालिकाओं के कार्य के प्राय अनिवार्य और ऐच्छिक कार्य में वर्गीकृत किया जाता है। अनिवार्य कार्य वे कार्य होते हैं जिन्हें नगर पालिकाओं के अवश्य करना चाहिए। इन श्रेणियों में जल आपूर्ति, गलियों में प्रकाश व्यवस्था, पानी निकासी और सीवर, कूड़ा इकट्ठा करना, इसका निपटान, संक्रमण रोगों को रोकथाम और नियंत्रण जैसे कार्य भी आते हैं। कुछ अन्य अनिवार्य कार्य में जन टीकाकरण, प्रसूति एवं बाल कल्याण केंद्र सहित अस्पताल और दवाखाने की देखभाल, खाद्य पदार्थों में मिलावट की जांच भी करना होता है। कहते हैं गंदी बस्तियों की हटाना, बिजली की आपूर्ति, शमशान और कब्रिस्तान की देखभाल तथा नगर योजना आदि सम्मिलित है। कुछ राज्यों में इस कार्यों में से कुछ राज्य सरकार भी अपने पास ले सकती है। कहते हैं ऐच्छिक कार्य वे कार्य हैं जिन्हें नगर पालिका अपने हाथ में ले सकती है यदि कोष उपलब्ध हो। इन्हें कम प्राथमिकता भी दी जाती है। उधर गृह और अनाथालय, कम आय वर्ग के लिए घर बनाना, नगरीय अभिनंदन आयोजित करना यानी अभिनंदन आयोजित करना, इलाज की सुविधाओं का प्रावधान करना इत्यादि कुछ ऐच्छिक कार्य इसी के अंतर्गत आता है। नगर पालिकाओं की तुलना में नगर निगम अधिक कार्य करते हैं और दिल्ली, मुंबई, वडोदरा, पुणे, हैदराबाद जैसे नगर निगम अपने जो है विभाग नगर विकास कार्यक्रमों जैसे सार्वजनिक परिवहन, सार्वजनिक पार्क, खुले स्थान सहित चिड़ियाघर और दूध तथा बिजली आपूर्ति तक के लिए जाने सब जाते हैं। उसके पश्चात हमारे समक्ष शहरी स्थानीय निकाय के वित्तीय संसाधन। देखिए इनका पैसा कहाँ से आता है? मैंने कई बार आपको बताया है कि ये लोग नहीं कमाते हैं, ना मेहनत करते हैं, ये आपसे ही वसूला करते हैं। आपने जितना भी आपने इलेक्शन देखा होगा, वहाँ पर आजकल जो प्रावधान बन गई है फ्री करने की, तो उसमें वो लोग अपने जेब से पैसा नहीं देते हैं, आपके ही चीज़ों से पैसे देते हैं। ठीक है, आपके ही जेब से पैसा निकलवाते हैं और आपको झूठे फ्री का जो है आपको झांसा देते हैं। आप सोचिएगा कैसे, तो देखिए यही बात यहाँ लिखा हुआ है कि नगर निगम और नगर पालिका नगर पालिका कानून में किए गए प्रावधानों के अनुसार अनेक प्रकार के स्रोतों से अपने जो है संसाधन जुटाते हैं। उनके अपने राजस्व साधनों में कर, शुल्क और जुर्माने, नगर पालिका को धन जैसे भूमि, तालाब, बाजार, दुकान इत्यादि से होने वाले आय सम्मिलित है। यानी ये सब पे टैक्स चढ़ा देते हैं। जब ये कोई चीज़ फ्री करते हैं, उनको पैसे कमते हैं, तो वो हर चीज़ों पर टैक्स चढ़ा देते हैं। चाहे एक कहते हैं ना, एक पेंसिल खरीदो उस पर भी टैक्स होता है, एक आप माचिस के तिल्ली खरीदो उस पर भी आपको टैक्स लगा हुआ मिलेगा। यानी वो किसी चीज़ को छोड़ते नहीं है, सब उनके टैक्स के अंतर्गत आता है। कहते हैं जो फ्री उन्होंने किया है, क्या वो अपने जेब से थोड़ी भरना है, वो तो आपके ही जेब से सब निकाल निकाल के भरेंगे। तो वही कह रहा हूँ ना कि जो ज़रूरत की वस्तुएं होंगी वो महंगी से महंगी होती चली जाएगी, और आप यहाँ पर जो झूठे आश्वासन में जो फ्री के लालच दे दे के सरकार आप लोगों को मूर्ख बना रहा है, आप उसी में बैठे रह जाओगे और इससे भारत का विकास नहीं होगा, भारत का विकास कभी हो ही भी नहीं सकता। मैंने अभी बहुत जगह देखा है जहाँ पर बिजली फ्री की गई है, वहाँ पर लोग धड़ल्ले से दिन रात बिजली जलाकर छोड़ देते हैं। ठीक है, मैंने इवन ये भी देखा है कि जहाँ पानी फ्री किया है वहाँ पानी जो है ऐसे ही बह रहा है और किसी राज्य में पानी के लिए लोग तरस रहे हैं। तो ये सारे कुछ हमारे नेचर के लिए ख़राब होगा और हमारे देश के लिए भी ये कहते हैं ये अच्छा संकेत नहीं है। कहते हैं हम लोग तो लालच के जो है चक्रव्यूह में फंस रहे हैं और सरकार को जिता रहे हैं, लेकिन ये सरकार आपकी भलाई नहीं कर सकता है किसी भी तरह से, क्योंकि कहते हैं फ्री का लालच दे के जो है पक्षियों को फंसाया जाता है। आपने देखा है चिड़ियों को हम दाना दे देते हैं कि वो हमारे जाल में फंस जाए। ऐसे ही मंत्री लोग आपको दाने देते रहते हैं और आप लोग लालच की जो है कैटेगरी में फंसते चले जाते हो और इसी वजह से आपके खाने पीने की वस्तु को जो है इतना महंगाई छू रहा है। जो आप दुकान में जाते हो या कहीं भी जाते हो तो आपका हालत ख़राब हो जाता है। आप सोचते हो कि क्या खरीदूँ और क्या ना खरीदूँ, इसका कारण आप स्वयं ही हो। कहते हैं जब तक ऐसे गवर्नमेंटों को आप त्यागोगे नहीं तब तक आपका जीवन जो है सुचारू रूप से चल भी नहीं सकता है। और ये लालच की कैटेगरी सिर्फ एक गवर्नमेंट ने स्टार्ट किया था, आज सब गवर्नमेंट दे रही है, क्योंकि उनको पता है कि हमारा क्या जाएगा, हमारा तो कुछ भी नहीं जाएगा, हम तो लालच के पिटारा खोलेंगे और उन्हीं से फिर दोबारा पैसा भी वसूलेंगे, हमारा कुछ नहीं जाता है। यही प्रावधान सभी मंत्रियों ने किया है। आप देखोगे कोई अच्छे से अच्छे पार्टी भी आपको कुछ ना कुछ फ्री देने के लालच आपको दे रहा है, क्योंकि उनको पता है कि भारत के लोग जो है थोड़ा सा जो है फ्री के बहुत ही शौकीन हैं और ये शौकीन उनको जो है ले डूबेगा। जैसे पहले आपको पता है ना कि राजगद्दी की लालसा थी बड़े बड़े जो है महाराजा राजा को, जो आपस में लड़वा दी और अंग्रेज ने राज कर लिया। तो वही नीति आज जो है मंत्री लोग आप लोगों के लिए करते हैं और वो अपना जो है मकसद पूरा भी कर लेते हैं। आगे यही बात दर्शाया गया है कि भूमि और भवनों पर जो है संपत्ति पर अधिकांश शहरी स्थानीय निकायों की आय का मुख्य स्रोत रहता है। इसके द्वारा लगाए गए अन्य करों में विज्ञापन कर, व्यवसायिक कर इत्यादि। देखिए विज्ञापन पे भी कर लगाए जाते हैं, व्यवसायिक पर भी कर लगाए जाते हैं। पश्चिमी भारत में चुंगी अभी भी नगर पालिकाओं के आय का मुख्य स्रोत। देखिए पश्चिम भारत में चुंगी के रूप में जो है नगर पालिका पैसा वसूलती है आपसे। जब इन टैक्स को समाप्त करने की प्रवृत्ति है, क्योंकि इसे जो निर्वात यातायात के चलन में बाधा आती है। नगर पालिका के नियमों और कानूनों का उल्लंघन करने वाले जुर्माना भी इसके अंतर्गत आता है। नगर पालिका की दुकान, बाजार और विश्राम गृह से नगर पालिका को प्राय अच्छा राजस्व प्राप्त होता है। देखिए ये जो आपके लिए विश्राम गृह ठंडियों के समय लगाए जाते हैं ना, तो ये फ्री के नहीं होते हैं, इससे भी इनको अच्छा खासा पैसा मिलता है। दुकानें, बाजार, विश्राम गृहों से जो है नगर पालिका को प्राय अच्छे राजस्व प्राप्त होते हैं। राज्य अपनी नगर निकायों को उनकी राजस्व स्थिति को सुधारने के लिए अनुदान देते हैं। राज्य का अनुदान सहायता तथ्य आधार पर हो सकती है अथवा यह निश्चित सिद्धांतों के आधार पर भी हो सकती है, जैसे जनसंख्या के आधार पर हो सकता है, गंदी वस्तु की संख्या, कस्बों की स्थिति इत्यादि पे।
शहरी निकाय द्वारा एकत्र किए जाने वाले कुछ कर एवं शुल्क संबंधित जैसे संपत्ति कर पर भी लगाई जाती है, जल पर भी कर लगाई जाती है, सीवर कर भी होता है, अग्नि कर भी होता है, वाहनों एवं पशुओं पर कर भी होता है, थिएटर पे भी कर लगाई जाती है, संपत्ति स्थानांतरण पर भी कर लगाया जाता है और शहर में लगाई गई कुछ वस्तुएं पर चुंगी, शिक्षा और व्यवसाय कर। देखिए आपने यहाँ देखा ना, ऐसा कोई भी चीज़ नहीं है जहाँ पर उन्होंने कर न लगाया हो, सब कर के अंतर्गत आता है और ये कर जो है दिन पर दिन बढ़ता चला जा रहा है और महंगाई इसी वजह से जो है बढ़ता जा रहा है। मान लीजिए कोई सब्जी साग जो है दूसरे राज्य से आ रहा था तो उसका ट्रांसपोर्ट सस्ता कम था, लेकिन उन्होंने क्या किया, पेट्रोल डीजल इसके रेट बढ़ा दिया, इन्होंने रोड जो है जो टोलेक्स होती है, टोलेक्स होती है उसको भी बढ़ा दिया। तो आप क्या करेंगे, जो सब्जी यहाँ पर पहुँचेगा वो तो बहुत महंगी कॉस्ट पे होगा ना, क्योंकि जो बंदा गाड़ी चला रहा था अब थोड़ी है कि एक हज़ार में वो मान जाएगा, आप तो उसको दुगना लेगा उस बंदे से, दो हज़ार लेगा। तो ये सारी चीज़ें कहाँ पर चढ़ गई, आपके आवश्यक वस्तुओं पे चढ़ गई। तो यही बात Tripan study centre जो है सदैव इस बात को उठाता है कि आप लोग समझदार बनो, ऐसे व्यक्ति को चुनो जो लालच नहीं देता हो, सिर्फ आप लोगों की भलाई के कार्य में अग्रसर हो। कहते हैं मंत्री लोग ये भी बात आपके समक्ष करते हैं कि जो भी मंत्री चुना जाता है उनके लिए जो है पानी फ्री होता है, घर फ्री होता है, बिजली फ्री होता है, तो हम जनता को क्यों नहीं दे दे? अरे भाई, जब आपको ये चीज़ें जनता को नहीं चाहिए, जनता मेहनत करना जानती है। आप तो उन बड़े बड़े मंत्रियों के ना, अगर आपके पास क्षमता है तो उनको बंद करवा दीजिए सारे कुछ, क्योंकि उनको ये सब फ्री देके कोई फ़ायदा नहीं मिलता है। कहते हैं उनको अच्छा खासा तनख्वाह भी होता है, प्लस उनको अलायंस भी दी जाती है इतने कुछ, तो उसको बंद करवा दो ना। जनता को फ्री की लालच क्यों दे रहे हो? जनता समझदार है, जनता को ये बात पता है कि कहते हैं ना, मुफ्त की चीज़ों तो जब हजम भी नहीं होता है। और जनता जो हमारे भारत देश का है वो मेहनत करना जानती है और समझती है कि मेहनत का गुण ही सबसे इम्पोर्टेंट होता है। कहते हैं ना, बैठे बैठे या सोए सोए हमें कुछ भी प्राप्त नहीं हो सकता। तो अगर आपको अगर बंद करवाना है तो जनता को फ्री ना करके उन व्यक्तियों को फ्री करवाइए जो आपके विभाग में मंत्री बने हुए हैं, उनको सब कुछ बंद करवाइए और कहिए कि आप अपने तनख्वाह से आप अपने लगाइए और तनख्वाह से अपना जीवन यापन कीजिए। तो ये आपके मानूंगा कि रूल रेगुलेशन आपका अच्छा है, लेकिन ये नहीं कि हम तो भाई मंत्रियों को फ्री कर रखे हैं तो हम जनता को फ्री कर देंगे। तो जनता कहते हैं ना, जनता एक कहते हैं ना, पाँच उंगली के बराबर नहीं होता है। कोई व्यक्ति समझदार होता है जो लाइट दो मिनट में बंद कर देता है, कोई होता है जो रात भर चूल्हा छोड़ देता है। तो खुला क्यों छोड़ दिया? क्योंकि उसको पैसा देना नहीं पड़ रहा है, फ्री का है ना, तो फ्री तो बहुत होती है। आप सोचते होंगे कि भाई तीन सौ यूनिट, अगर एक इलेक्ट्रीशियन से कैलकुलेशन करवाओगे तो थ्री तीन सौ यूनिट एक आम गरीबों के लिए बहुत होती है, इवन कि मिडिल क्लास के लिए बहुत होती है, ठीक है, क्योंकि 300 यूनिट बहुत बड़ी कैटेगरी में आती है। अगर आपको इस बात को समझना है तो आप 300 जो है यूनिट के बारे में जान सकते हो। आजकल आपको यूट्यूब पे हर जगह इसके बारे में डिटेल दिया हुआ है। और मैं क्या समझाऊं 300 यूनिट के बारे में या 200 यूनिट के बारे में, बहुत बड़ा होता है दोस्तों, ये बहुत बड़ी एक कैटेगरी होती है, ठीक है। आप मुश्किल से अगर यूज़ करते होगे ना, एक साधारण क्लास में अगर तीन चार बल्ब, दो तीन बल्ब भी जला रहे होगे, पंखा भी चला रहे होगे ना, तो मुश्किल से आपका सौ यूनिट ही खर्च हो रहा होता है।
तो सब सोचिए 300 यूनिट कितना बड़ा जो है लोग प्रोसेसिंग दे रहे हैं, ये तो सभी लोगों को फ्री करने के चक्कर में लगे हुए हैं। तो ये बातें बहुत ही इंपॉर्टेंट आपके लिए भी है और हमारे देश की भलाई के लिए भी ज़रूरी है। और इसी के साथ जो हमारा ये टॉपिक ख़त्म हो जाता है, और जो टॉपिक बहुत काफ़ी इंपॉर्टेंट था, ठीक है। आगे का टॉपिक अत्यंत महत्वपूर्ण है, तो देखना मत भूलना अगला टॉपिक, ठीक है। इसके जो अगला पार्ट होगा बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है। अगर आपको ये बात अच्छी लगी, समझदारी वाली है, तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना है। और ये वीडियो का जो है दो बातें जरूर ध्यान रखना है, एक तो शेयर करने की बात जो है ज़रूरी है कि दूसरे बच्चों को भी ये बहुत वीडियो पहुंचाना है, ये हमारा उद्देश्य है। और दूसरी बात यह है कि अगर पहली बार वीडियो देख रहे थे तो चैनल को सब्सक्राइब करना भी आपका फ़र्ज़ बनता है, क्योंकि सब्सक्राइब नहीं करके रखिएगा तो अगले वीडियो का नोटिफिकेशन भी आपको प्राप्त नहीं होगा। क्योंकि ये वीडियो आपको अगर अच्छा लगता है, अगर आप यूट्यूब पर सर्च भी करोगे तो आपको पहले वो वीडियो दिखेंगे जो पहले से ही यूट्यूब पे मौजूद है। इसलिए आप, आपको चैनल सब्सक्राइब करके रखने में ही भलाई है। सब्सक्राइब रहेगा तो आपके पास चैनल रहेगा, और चैनल पे आपको पता है कि वीडियो का ऑप्शन आता है जहां पर आपको सारी वीडियो मिल जाएगी जो आपके जो है मार्गदर्शन के लिए पर्याप्त होगी।